Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस कोर्स को आगे बढ़ाएंगे, that is environment by Shankar IAS academy. Chapter 4 में हम लोग इस कोर्स के हैं, that is aquatic system. Part 6 में आज हम इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे। पिछले पार्ट में हम लोगों ने रामसर कन्वेंशन, रामसर साइट्स क्या होती हैं रिलेट टू द वेटलैंड्स, ये बातें की, ठीक है। आज थोड़ा सा इसी में आगे देखेंगे अबाउट द Montreux Record कि Montreux Record क्या होता है, और इसके बाद हम लोग जो अगला टॉपिक आप लोगों के इस चैप्टर में दिया हुआ है that is the estuary ecosystem, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो लोग प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि सभी लोगों को जो हमारे इन कोर्सेज हैं इनका फ़ायदा मिल सके। बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, अगर उन लोगों को भी कंटेंट हेल्पफुल लग रहा है तो उन लोगों से भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस वगैरह जो है वो आपसे मिस ना हो, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। देखिए, हम बात करने जा रहे हैं Montreux Record की। तो जानते हैं पहले Montreux Record होता क्या है। Montreux Record is the principal tool under the Ramsar Convention, ठीक है, is a register of wetland sites on the list of wetlands of international importance, ठीक है। ये जो रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत जितने भी लिस्ट ऑफ वेटलैंड्स हैं ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस, उन्हीं का एक रजिस्टर है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, it highlights those sites where adverse changes in ecological character have occurred, are occurring और are likely to occur as a result of technological developments, ठीक है, पॉल्यूशन और other human interference and which are therefore in need of priority conservation attention, ठीक है। हालांकि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में बात की थी कि रामसर साइट्स में भी उसी तरीके के वेटलैंड्स आते हैं जिनके ऊपर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है, लेकिन उसमें से भी, यानी कि जितनी की पूरी की पूरी लिस्ट है उसमें से भी कुछ ऐसे वेटलैंड्स हो सकते हैं या होते हैं जिनमें कंडीशन जो है वो ज़्यादा खराब है, यानी कि जहां पर जो इकोलॉजिकल कैरेक्टर में जो चेंज आ रहा है या तो वो हो चुका है या फिर वो हो रहा है या फिर वो होने की कगार पर है, यानी कि लाइकली टू अकर है। और क्यों हो सकता है, यानी कि अगर टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट ज़्यादा बढ़ रहे हैं, पॉल्यूशन ज़्यादा हो रहा है, ह्यूमन इंटरफेरेंस बढ़ रही है, ठीक है, तो इसकी वजह से क्या है कि उन जगहों की, उन साइट्स की जो है प्रायोरिटी कंजर्वेशन के लिए अटेंशन उनको देनी जरूरी है, ठीक है। It is maintained as a part of the Ramsar list. Montreux Record are employed to identify priority sites for positive national and international conservation attention, ठीक है। साइट्स जो है इनको ऐड भी किया जा सकता है और रिमूव भी किया जा सकता है from the record only with the approval of the contracting parties in which they lie, यानी कि जिस भी कंट्री में अगर वो होंगी तो वहां से अगर उनको ऐड करना है या उसको वहां से रिमूव करना है Montreux Record से, ये रिकॉर्ड का मतलब जो यहाँ पर लिखा गया है that is your Montreux Record, ठीक है, this is your Montreux Record. तो इस रिकॉर्ड में ऐड करना है किसी भी साइट को या इससे रिमूव करना है, वो जहां पर भी वो होगा, यानी कि जिस भी कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी है, जिस भी देश में वो जगह होगी, उसकी अप्रूवल से ही उसको किया जा सकता है, ठीक है। Montreux Record साइट्स इंडिया में कौन कौन सी है देख लेते हैं। यहाँ पर एक नाम आपको दिख रहा है that is Chilika lake, Orissa में। ये जो था Montreux Record में इसको ऐड किया गया था 1993 में। क्यों? ड्यू टू सिल्टेशन। यहाँ पर सिल्टेशन जो है, जो सिल्ट डिपोजिशन है वो काफी ज्यादा बढ़ रहा था, इसकी वजह से जो माउथ ऑफ द लेक है वो उसमें चोकिंग हो रही थी, ठीक है। उसके बाद रिहेबिलिटेशन के यहाँ पर कुछ काम किए गए गवर्नमेंट के द्वारा और 2002 में इसको जो है रिकॉर्ड से हटा दिया गया है। यानी कि अब आज की डेट में अगर हम बात करें तो क्या चिल्का लेक जो है वो एक वेटलैंड है, रामसर साइट है, बिल्कुल है रामसर साइट। हम लोगों ने कल पूरा का पूरा मैप में भी अच्छे से डिस्कस किया था। उड़ीसा की दो ही जगह है जो रामसर साइट्स हैं, कौन कौन सी है? एक है भीतरकनिका मैनग्रोव, दूसरा है चिल्का लेक, ठीक है। लेकिन ये Montreux Record साइट नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ क्या है अब, सिर्फ और सिर्फ रामसर साइट है, ठीक है। और इस अचीवमेंट के लिए इसको 2002 में जो चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी थी इसको रामसर वेटलैंड कंजर्वेशन अवार्ड भी मिला था 2002 का, ठीक है। इसके बाद जो अगला है that is your Loktak lake. ये भी हमने देखा था कल, Loktak lake in Manipur was included in the Montreux Record in 1993, ठीक है, signifying the habitat degradation as a result of ecological problems जैसे कि deforestation in the catchment area, infestation of water hyacinth and pollution. इन सारे के सारे वजहों से इसको जो है 1993 में इसको भी ऐड किया गया है। The construction of a hydro electric power plant has caused a local extinction of several native fish species, ठीक है। यहाँ पर एक, अ, लोकल जो है ये कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट यहाँ पर, अ, सेटअप किया गया है, कंस्ट्रक्ट किया गया है। इसकी वजह से जो यहाँ की काफी सारी फिश स्पीशीज है, यानी कि जो मछलियों की प्रजातियां हैं, उनको वो एक्सटिंक्ट हो गई हैं, ठीक है, लोकल एक्सटिंक्शन उनका हो गया है। लोकटक लेक मणिपुर। इसी के साथ हम लोगों ने कल दो रामसर साइट्स और बात की थी जो हमारे नॉर्थ ईस्ट में थी, ठीक है। एक तो मैं आपको बता सकता हूं, ठीक है, या चलिए आप दोनों मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि दोनों कौन सी थी। मैंने आपको बता दिया नॉर्थ ईस्ट में तीन है, मैं आपको स्टेट बता देता हूं। एक मणिपुर में तो यही है लोकटक लेक, दूसरी असम में है और तीसरी जो है that is in Tripura, ठीक है। असम और त्रिपुरा में कौन कौन सी ऐसी रामसर साइट्स है ये आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। और मेरे को यहाँ तक लग रहा है कि जैसे जैसे अगर मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ, जैसे मान लीजिए किसी ने अगर वो कल वाला जो लेक्चर है अगर उसको अच्छे से देखा है, जहां पर हमने सारे के सारे जगह जो है मैप में मार्क की थी, अगर मैं जैसे ये बात कर रहा हूं कि आसाम में एक है और मणिपुर में एक है, त्रिपुरा में एक है, तो I hope कि वो आप लोगों के माइंड में, आप लोगों के नजरों के सामने वो मैप जो है आप लोगों को दिख रहा होगा इस समय, ठीक है। अगर दिख रहा है तो प्लीज मुझे वो नाम जो है आप जरूर बताइएगा, ठीक है। अगला जो है that is Keoladeo, Keoladeo national park that is in Rajasthan has placed was placed on the Montreux record in 1990 due to water shortage and unbalanced grazing regime around it. The invasive growth of the grass Paspalum distichum Has changed the ecological character of large areas of the sites, reducing its suitability for certain waterbird species, notably the Siberian crane. तो इस वजह से जो है Keoladeo National Park of Rajasthan is also one of the Ramsar sites तो है ही है, साथ में ये Montreux Record साइट भी है इंडिया में। तो आज की डेट में अगर इंडिया में बात करें तो सिर्फ दो ही जो है वो Montreux Record की साइट है, एक है लोकटक लेक इन मणिपुर और दूसरा है Keoladeo National Park in Rajasthan. These are the two Montreux Record sites in India. ठीक है, चिल्का लेक था लेकिन चिल्का लेक को हटा दिया गया है, तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। आप लोगों से स्टेटमेंट फॉर्म में UPSC भी ये चीज पूछ सकता है, तो आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ और सिर्फ दो ही है, लोकतक और केवलादेव। ठीक है, केवलादेव राजस्थान में है। राजस्थान में हम लोगों ने कल एक रामसर साइट की बात और की थी जिसका नाम था सांभर लेक। गुजरात में हमने बात की थी नल सरोवर बर्ड सेंचुरी की। इसी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि जहां पर भी हमने पूरे के पूरे मैप में चीजें मार्क करी है वो I hope कि आपको काफी अच्छे से उसमें याद रखने में आसानी हो रही होगी। ठीक है, चलिए, तो this is all about your Montreux Record. आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is your estuary ecosystem. ठीक है, हालांकि एस्चुरी जो टर्म है that is more related to your geographical एक फिनोमेना होता है, या आप कह सकते हैं जियोलॉजिकल एरिया या ज्योग्राफिकल एरिया आप मान सकते हैं इसको। ठीक है, और हम लोगों ने अपने ज्योग्राफी के कोर्सेज में काफी बार इसको समझा भी है कि what is an estuary. तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा इसको environment पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे क्या चीजें यहाँ पर दी गई है। Estuaries are located where river meets the sea. ठीक है, एस्चुरी कहां पर होती है? पहली बात तो जहां पर जो नदियां हैं वो समुद्र में मिलती हैं, उस वहां पर बनता है estuary. Estuaries are water bodies where the flow of fresh water from river mixes with salt water transported by tide from the ocean. ठीक है, नदियों से जो फ्रेश वाटर आता है और जो ओशियन के थ्रू जो सॉल्ट वाटर आता है, ठीक है, जो सॉल्ट वाटर आता है वो जब टाइड्स के थ्रू मिलता है वहां पर ये जो है एस्चुरी बनती है। एस्चुरी जो है वो most productive water bodies in the world है, ध्यान रखेंगे। They are located at the lower end of a river and are subject to tidal fluctuations. Obviously बात है, जहां पर रिवर का लोअर एंड होगा, यानी कि जहां पर रिवर समुद्र के पास मिल रही है वहां पर होगा, और इसमें टाइडल फ्लक्चुएशंस होंगे, यानी कि जहां पर टाइड अब जिस समय आएगा तो उस समय क्या होगा कि इसमें पानी आ जाएगा, जिस समय नहीं होगा तो उस समय फिर ये नहीं होगा। Estuaries are either one or twice or daily washed by the sea water. Daily washed by the sea water का वन और ट्वाइस का मतलब है जो हमारे टाइप्स ऑफ टाइड्स होते हैं, जैसे सेमियर डायर्नल टाइड्स होते हैं, डायर्नल टाइड्स होते हैं, तो उससे वो डिपेंड करेगा कि कितनी बार हाई टाइड कितनी बार लो टाइड आता है, उसी के अकॉर्डिंग जो है it will be washed by the sea water, क्योंकि सी वाटर से वॉश तभी होगा जब वहां पर टाइड होगा। ठीक है, चलिए आगे से कैरेक्टर्स देखते हैं क्या है। An estuary is a semi enclosed coastal body of water with one or more rivers or stream flowing into it. ठीक है, यानी कि इसमें एक या एक से ज्यादा नदियां जो है वो इसमें फ्लो कर सकती है। ठीक है, और सेमी एनक्लोज्ड होता है, यानी कि पूरा का पूरा एनक्लोज्ड भी नहीं है, पूरा का पूरा खुला हुआ भी नहीं है। ओपन सी के साथ इसका फ्री कनेक्शन होता है। The complete salinity range of 0 to 35 ppt is seen near the seen from the head to the mouth, ठीक है। जहां पर रिवर का मतलब जहां पर रिवर जिस तरफ से रिवर आ रही है वहां पर आपको पता है कि फ्रेश वाटर है, तो जो हमारी पीपीटी है यानी कि जो सैलिनिटी है, जो सॉल्ट की हमारी रेंज है वो कितनी होगी, जीरो के आसपास। और जैसे जैसे हम पानी जो है वो आगे की तरफ को बढ़ता जाएगा, यानी कि जहां पर समुद्र की तरफ को बढ़ता जाएगा सी एंड की तरफ, वहां पर उसकी जो है पीपीटी धीमे धीमे बढ़ेगी, ठीक है, सैलिनिटी बढ़ेगी, और वो जहां पर सी एंड होगा यानी कि माउथ के पास, वहां पर लगभग 35 पीपीटी के आसपास ये पहुंच जाएगा, ठीक है। ये हमने पढ़ा था फ्रेश वाटर क्या होता है, ब्रैकिश क्या होता है और सेलाइन क्या होता है, ठीक। Estuary has a very little wave action, यहां पर वेव एक्शन बहुत कम होता है, so it provides a calm refuge from the open sea, it provides the shelter for some of the animals, ठीक है। वेव एक्शन कम है तो यहां पर ये एक काम रिफ्यूज, काम का मतलब तो आप लोगों को पता है, काम मतलब शांत कह सकते हैं, रिफ्यूज का मतलब है कि यहां पर जो है वो इस तरीके के एनिमल्स वगैरह जो है वो यहां पर रह सकते हैं, ठीक है। It is the most productive region as it receives the high amount of nutrients from fresh and marine water. Most productive region क्यों है? क्योंकि इस पे जो है फ्रेश वाटर रीजन से और मरीन वाटर के रीजन से न्यूट्रिएंट्स आते हैं और वो भी काफी ज्यादा मात्रा में, हाई अमाउंट में, ठीक है। एस्चुरीज जो है they are most heavily populated areas throughout the world with about 60% of the world population living along estuaries and the coast, ठीक है। तो काफी ज्यादा यहाँ पर पॉपुलेशन भी पाई जाती है। 60% जो दुनिया की पॉपुलेशन है वो अलोंग the estuaries और अलोंग the coast ही बसी हुई है, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं Estuary Formation को लेकर। Most estuaries can be grouped into four geomorphic categories based on the physical processes responsible for their formation, यानी किस प्रोसेस के अकॉर्डिंग ये बने हुए हैं उसके अकॉर्डिंग हम लोग इनको अलग-अलग कैटेगरीज में बांट सकते हैं। जैसे कि राइजिंग सी लेवल से ये बन सकते हैं, इसके बाद जो सैंड और सैंड बार्स होते हैं उसके मूवमेंट की वजह से बन सकते हैं, ग्लेशियल प्रोसेस यानी कि जो ग्लेशियर संबंधी प्रोसेस है उससे बन सकते हैं, या फिर जो टेक्टोनिक प्रोसेसेस है उससे भी बन सकते हैं। टेक्टोनिक प्रोसेस का मतलब होता है जब प्लेट्स वगैरह मूव करती है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो estuaries are typically classified by their geomorphological features और by water circulation patterns and can be referred to by many different names, जैसे कि बेज हो सकते हैं, they can be harbours, they can be lagoons, they can be inlets, ये सारे के सारे इसके अलग-अलग नाम हो सकते हैं, ठीक है। थोड़ा बहुत इनमें अंतर होता है एंड I hope कि आप लोगों को बेज, हार्बर्स, लगून्स वगैरह सब चीज क्या है ज्योग्राफी में हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इसीलिए जो मैंने आपको कल के लेक्चर में भी बताया था कि ज्योग्राफी को आप या तो साथ में पढ़ें या फिर पहले पढ़ लें उसके बाद इस सब्जेक्ट को पढ़ें, ठीक है, क्योंकि इस तरीके के जो टॉपिक्स वगैरह है वो बार-बार डिस्कस नहीं किए जाएंगे, ठीक है। रिडंडेंसी बढ़ाने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आप लोगों को जब किसी भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो you are not going to study only this subject, right, है ना। आप बाकी सब्जेक्ट भी पढ़ के आए हैं, ज्योग्राफी चाहे आप लोगों ने हमसे पढ़ी है, चाहे कहीं से भी आप लोगों ने पढ़ी है, लेकिन पढ़ी तो है, ठीक है। और वो इस सब्जेक्ट के आप एक तरीके से कह सकते हैं थोड़ा सा प्री रिक्विजिट है, यानी कि थोड़ा सा पहले आप लोग ज्योग्राफी को पढ़िए, उसके बाद ये टर्म्स क्या होते हैं, what is a harbour, what is a bay, what is a lagoon, ये आपको अपने आप समझ में आ जाएगा, ठीक है। The banks of estuarine channels form a favoured location for human settlements, ठीक है। ह्यूमन सेटलमेंट्स में बता दिया लगभग 60% से ज्यादा जो पॉपुलेशन है वो अलोंग the Estuaries along the coast रहती है, which use the estuaries for fishing and commerce. Estuaries का यूज फिशिंग के लिए किया जाता है, कॉमर्स के लिए किया जाता है, बट नाउ डेज ऑल्सो इसको कूड़ा फेंकने के लिए भी यूज किया जा रहा है, ठीक है। सिविक एंड इंडस्ट्रियल वेस्ट की डंपिंग के लिए भी इसका यूज किया जा रहा है, ठीक। Estuaries are usually biologically highly productive zone. Highly productive zone क्यों है ये आपको बता दिया मैंने, क्योंकि इसमें काफी सारे न्यूट्रिएंट्स वगैरह जो है वो फ्रेश वाटर से और मरीन वाटर से दोनों जगह से मिलते हैं, ठीक है। They also act as the filter for some dissolved constituents in river water. These precipitate in the zone where river water meets sea water, ठीक है। रिवर वाटर में मान लीजिए कुछ भी डिसॉल्व्ड कंस्टिट्यूएंट्स हैं, कुछ भी चीजें घुली हुई हैं, तो वो इस जोन में प्रेसिपिटेट हो सकती है, ठीक है। तो यानी कि उससे क्या होगा कि सी वाटर में जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह है या जो इस तरीके के डिसॉल्व कंस्टिट्यूएंट्स वगैरह वो नहीं जाएँगे, ठीक। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, is the trapping of suspended mud and sand carried by rivers which lead to delta formation around estuaries. जो भी हमारा जो रिवर्स हमारा सेडिमेंट्स कैरी करती हैं सस्पेंडेड फॉर्म में, यानी कि मड हो सकता है, सैंड हो सकता है, या स्पेसिफिकली हम लोगों ने बात इसको ज्योग्राफी में समझी है, एल्यूवियम्स हम इनको बोलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर इस तरीके के जो डेल्टास वगैरह हैं वो बनते हैं और वहाँ पर ये अपना जो इस तरीके के सस्पेंडेड मटेरियल्स हैं, चाहे मड है चाहे सैंड है, वो उसको वहाँ पर छोड़ देते हैं, ठीक है। इसके बाद एक टर्म दिया गया है that is a healthy estuary. Healthy estuary क्या होता है, देखिए, a healthy estuary supports a host of plants and animals, ठीक। क्या करता है, it stores and recycles nutrients, sediments को ट्रैप करता है, forms a buffer between coastal catchments and the marine ecosystem, ठीक है, या मरीन environment. ये एक बफर की तरह काम करता है between the coastal catchment areas और जो मरीन environment है उसके बीच में। It also absorbs, traps and detoxifies pollutants, acting as a natural water filter. हम लोगों ने एक बात की थी यूट्रोफिकेशन के टाइम पर राइपेरियन बफर की, तो उस तरीके की कुछ चीजों को भी एक्ट कर सकता है, ठीक है। When all such processes remain functional, an estuary is considered to be healthy state. तो उसमें माना जाएगा कि एस्चुरी जो है वो हेल्दी स्टेट में है। एस्चुरी जो है वो डाइवर्स हैबिटेट्स को सपोर्ट करती है, जैसे कि मैनग्रोव्स है, सॉल्ट मार्शेस है, सी ग्रास है, मड फ्लैट्स है, एक्सेट्रा, ठीक है। मैनग्रोव्स जो है इसको हम अगले क्लास में पढ़ेंगे क्योंकि अगला ही टॉपिक जो है इस चैप्टर का मैनग्रोव्स है, ठीक है। इसके बाद Life in Estuary की बात करते हैं। Only certain types of plants and animals specially adapted to the brackish estuarine waters flourish in the estuaries, ठीक है। यानी कि ये बात हो रही है किस तरीके की, जो हमारी मरीन लाइफ है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर हम मरीन लाइफ की बात करें तो यहाँ पर उसी तरीके के जो मरीन प्लांट्स या एनिमल्स हैं वो ही रह सकते हैं जो ब्रैकिश वाटर के आदी हैं, ठीक है। Factors influencing the growth and distribution of organisms in an estuary are its salinity and the amount of flooding, कि कितनी वहाँ पर सैलिनिटी यानी कितना ज्यादा सॉल्ट है, कितना ज्यादा अमाउंट ऑफ फ्लडिंग है, उसके हिसाब से जो ऑर्गेनिजम्स है उनकी ग्रोथ और उनका डिस्ट्रीब्यूशन डिपेंड करेगा, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं टेरेस्ट्रियल और लैंड बेस्ड अगर प्लांट्स एंड एनिमल्स की, तो यहाँ पर हर प्रकार के जो टेरेस्ट्रियल एनिमल्स या प्लांट्स हैं वो मिल जाएँगे, जैसे कि वुड स्टॉर्क है, pelicans, coniferous and deciduous trees and butterflies, इस तरीके की चीजें प्लांट्स एनिमल्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं।
They are also home to some of the unique aquatic animals and plants, जैसे कि sea turtles, sea lions, sea catfish, saltworts, eel grass, salt grass, cord grasses, sea grass, sedge, bulrush. ये सारे के सारे जिस भी तरीके के एनिमल्स और स्पीशीज, एनिमल और प्लांट स्पीशीज हैं, ये सारे के सारे यूनिकली पाए जाते हैं इन द एस्चुरीज में, ठीक है। प्रीडेटर्स जो है they are also important to the estuary because of their end position in the most consumer food chain. हमने फूड चेन की बात करी है, हमने उसमें प्रीडेटर की बात करी है, तो वहाँ पर प्रीडेटर की भी इंपॉर्टेंस होने की वजह से जो है, मतलब प्रीडेटर की इंपॉर्टेंस तो फूड चेन में है ही है, इस वजह से इश्यूरी के लिए प्रीडेटर्स भी जो है they are also very much important, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि हमें एस्चुराइन इकोसिस्टम से बेनिफिट क्या-क्या मिल रहा है। सबसे पहली चीज तो वही है, वाटर क्वालिटी का रेगुलेशन है, ग्राउंड वाटर रिचार्ज है। मैंने आपको बता दिया कि यहाँ से क्या होता है कि पानी जो है अंदर को तरफ को सीप कर सकता है जमीन में, तो उसे ग्राउंड वाटर रिचार्ज होगा। और दूसरी चीज ये भी है कि ये रिवर्स में से जो सेडिमेंट वगैरह आ रहे हैं उसको समुद्र के पानी में जाने से रोक रखता है, ठीक है। तो that it helps in water quality regulation. इसके बाद है habitat, breeding and nursery grounds for plants and animals. ये हमने देख लिया कि टेरेस्ट्रियल और जो भी हमारे एक्वेटिक प्लांट्स एनिमल्स है वो यहाँ पर पाए जाते हैं। बायोलॉजिकल प्रोडक्टिविटी इसकी हाई होती है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर वाटर से भी, यानी कि फ्रेश वाटर से, मरीन वाटर से, दोनों तरफ से न्यूट्रिएंट्स आते हैं। सोशल बेनिफिट्स भी इसके काफी ज्यादा हैं क्योंकि यहाँ पर लोग जो है कॉमर्शियल एक्टिविटीज वगैरह भी करते हैं। तो ये सारी की सारी जितनी भी एक्टिविटीज, जैसे कम्युनिटी वैल्यूज हो गया, इंडिजीनियस वैल्यूज हो गया, रिक्रिएशनल वैल्यूज हो गया कि लोग यहाँ पर टूरिज्म वगैरह के लिए आते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी आपको टूरिज्म वर्ड दिया गया है अलग से। इसके बाद नॉलेज एंड रिसर्च वैल्यूज, यानी कि यहाँ पर लोग जो है रिसर्च वगैरह करने आते हैं। इकोनॉमिक बेनिफिट्स का वही मतलब है कि फिशिंग वगैरह होती है तो उससे इकोनॉमिक बेनिफिट भी होता है, ठीक। पोर्ट्स एंड हार्बर्स यहाँ पर बनाए गए हैं जिसकी वजह से यहाँ पर शिप वगैरह भी रहते हैं, स्मॉल बोट्स वगैरह रहती है। इसको नेविगेशन के लिए भी यूज किया जाता है। ये यूज किया जाता है for agriculture, for aquaculture and industry, storm and erosion protection. तो इन सब चीजों के लिए इसका यूज किया जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि ओवरऑल जो एस्चुरीज हैं ये कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद इंडियन Estuarine Ecosystem की हम बात कर लेते हैं। इंडिया में 14 मेजर, 44 मीडियम और एक सौ बासठ माइनर रिवर्स जो है वो सी में ड्रेन करती है थ्रू वेरियस एस्चुरीज, ठीक है। एस्चुरीज जो है they are an important and distinct component of the coastal landscape with highly complex ecosystems, varying physical chemical properties and having highly diverse flora and fauna. यहाँ पर फ्लोरा फौना भी काफी ज्यादा डाइवर्स है और फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज भी काफी ज्यादा वेरी करती है और हाईली कॉम्प्लेक्स सिस्टम है ये, ठीक है। मेजर एस्चुरीज जो है वो बे ऑफ बंगाल की साइड में पाई जाती है, ध्यान रखेंगे आप। Many estuaries are locations of some of the major sea ports, ठीक है। ईस्ट कोस्ट की तरफ को ज्यादा है बे ऑफ बंगाल की कोस्ट की तरफ, और अगर हम वेस्ट कोस्ट की बात करें तो वहां पर एस्चुरीज थोड़ा सा कम है, ठीक है। क्योंकि आप एक चीज को खुद भी इसको ज्योग्राफी से रिलेट कर सकते हैं कि ईस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स हमारी ज्यादा है, ठीक है, वेस्टर्न फ्लोइंग नदियां कम है। तो जहां पर भी रिवर जनरली फ्लो करेगी और जहां पर वो समुद्र में मिल रही है वहां पर एस्चुरी बनता है, ठीक है। तो इसीलिए हम समझ सकते हैं कि ईस्टर्न कोस्ट में जो है वो ज्यादा है। इसके बाद issues of Indian estuarine ecosystem की हम बात करते हैं। The specific issues which have affected the estuarine ecosystem in the country are, सबसे पहला है वाटर फ्लो, ठीक है।
Changes in the water flow in various issues, various estuaries either far in excess और मच लोअर देन रिक्वायर्ड, यानी कि या तो पानी बहुत ज्यादा है, ठीक है, पानी का फ्लो जो है वो बहुत ज्यादा है, या फिर जितनी जरूरत है उससे बहुत कम है, ठीक है। कहाँ कहाँ पर है ये समस्या? हुगली में, नर्मदा, कृष्णा, गोदावरी, पुलिकट एक्सेट्रा, ठीक। इसके बाद है modifications of the estuarine catchments. जो एस्चुराइन के कैचमेंट्स होते हैं वहां पर कुछ मॉडिफिकेशंस हो रहा है, ये तो लगभग लगभग आप कह सकते हैं कि most of the Indian estuaries में ये प्रॉब्लम है। इसके बाद अगला है pollution and water quality, pollution through industries and combined city sewage, ये भी एक प्रॉब्लम है, ये भी सारे के सारे जितने भी इंडियन, इंडियन एस्चुरीज है वहां पर है। रिक्रिएशन और टूरिज्म के लिए जिसको यूज किया जा रहा है, जैसे कि रिक्रिएशनल बोटिंग वगैरह है, रिक्रिएशनल फिशिंग है, नेविगेशन है, उनको कहाँ कहाँ पर यूज किया, जैसे कि हुगली है वेस्ट बंगाल में, चिल्का हो गया उड़ीसा में, ठीक है, चिल्का फिर से उड़ीसा और हुगली अगेन इन वेस्ट बंगाल। इसके बाद पोर्ट्स एंड शिपिंग है, ड्रेजिंग का यूज किया जाता है इन हुगली, शिपिंग का यूज किया जाता है हुगली में, ठीक है। ड्रेजिंग का मतलब बेसिकली होता है जो सेडिमेंटेशन होता है उसको उससे बाहर निकालना, दैट इज नोन एज पानी से, that is known as dredging, ठीक है, जो मशीन्स वगैरह लगा के उसको बाहर निकालते हैं सिल्ट्स को। लैंड यूज क्या है, देखिए expansion of urban and rural settlement, हमने बताया कि 60% से ज्यादा जो पॉपुलेशन है वो लगभग अराउंड एस्चुरीज के अराउंड रहती है, तो कह सकते हैं कि हमारा जो अर्बन और रूरल सेटलमेंट है वो एक्सपेंड कर रहा है। ये चीजें कहाँ पर देखने को मिलती हैं ज्यादातर आपकी हुगली, कृष्णा, कावेरी, पुलिकट। इसके बाद है marinas, groins, land reclamation and other structures. Marinas जो है वो आपके डॉक्स प्रकार के ही होते हैं जहां पर स्मॉल बोट्स रहती हैं, ठीक है, और ग्रोइंस होते हैं आपके लो, लो वॉल्स, यानी कि छोटी दीवारें होती है जो इरोजन को चेक करने के लिए बनाई जाती है, they are known as groins, ठीक है। इस तरीके के जो स्ट्रक्चर्स वगैरह बनाए जाते हैं, जैसे कि हुगली है, पुलिकट है। माइनिंग और इंडस्ट्रीज के लिए यूज किया जाता है, जैसे कि हुगली नदी हो गई आपकी वेस्ट बंगाल में, गोवा के पास एक है जुआरी नदी, ये भी हम लोगों ने ज्योग्राफी में अपने डिस्कस की है और मैप में बनाई भी है कि जुआरी नदी कहां पर है, ठीक। एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें तो ये भी सारे के सारे हमारे जितने भी एस्चुरीज है वहां पर होता है। इसके बाद सॉलिड वेस्ट की डंपिंग भी आजकल होने लगी है, मैंने आपको ऊपर बताया, जो हमारा सिविक वेस्ट है, जो हमारा इंडस्ट्रियल वेस्ट है, उसके लिए भी डंपिंग की जा रही है, मतलब लैंड यूज इस तरीके से भी हो रहा है, ये भी सारे के सारे एस्चुरीज में ही पाया जाता है। इसके बाद है कॉमर्शियल फिशिंग एंड एक्वाकल्चर, ठीक है, over exploitation of the target fish stock due to increase demand, क्योंकि डिमांड बढ़ रही है, मांग बढ़ रही है, तो उसकी वजह से जो फिश का स्टॉक है उसका ओवर एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा है, ये भी सारे एस्चुरीज में ही पाया जाता है। इसके बाद reclaiming the fringed areas for intensive aquaculture in pens, ये पेंस जो होता है that is a one kind of a aquaculture की एक टेक्निक होती है, there is one technique that is known as cage culture, और दूसरा होता है ये पेंस जो होता है ये, ठीक है। तो इस तरीके की जो चीजें हैं वहां पर इनका बढ़ावा मतलब बढ़ रही है चीजें। Obstructing the migratory routes of fish and prawn recruitment, ठीक है, कि मछलियों के और जो प्रॉन्स होते हैं यानी कि जो झींगे होते हैं उनके माइग्रेटरी रूट्स को क्या किया जा रहा है, ऑब्स्ट्रक्ट किया जा रहा है। कहां कहां पर हो रहा है ये, चिल्का में हो रहा है, पुलिकट में हो रहा है, ठीक। Pulicat is a lake in Andhra Pradesh. Polluting the environment through feeding of stocked fish and prawn in pens, ठीक है, environment का जो पॉल्यूशन हो रहा है, ठीक है, कि जो हम फिशेस को और जो प्रॉन्स को बेसिकली पेन्स में जो फीड करते हैं उसकी वजह से पॉल्यूशन हो रहा है। इसके बाद है destruction of biodiversity through prawn seed collection and operation of small meshed nets, ठीक है, क्योंकि इस तरीके से क्या होता है कि बायोडाइवर्सिटी को नुकसान कैसे पहुंच रहा है, क्योंकि ये जो नेट्स वगैरह लगाई जाती है उसमें ये लोग कभी-कभी क्या होता है कि फंस जाते हैं, ठीक है, और फंसने से वहां पर इनकी डेथ वगैरह हो जाती है, तो उस वजह से बायोडाइवर्सिटी को थोड़ा सा क्या हो रहा है, डिस्ट्रक्शन भी हो रहा है, ठीक है। इसके बाद क्लाइमेट चेंज की अगर हम बात करें तो submergence of catchment areas due to rise in the water level, अगर पानी का लेवल बढ़ेगा तो जो कैचमेंट एरिया है वो क्या हो जाएगा, it will submerge, वो डूब जाएगा, ठीक है। ये भी हमारे मेजर इंडियन एस्चुरीज में सभी जगह पाया जा रहा है। इसके बाद अगला है change in biodiversity profile affecting the production and productivity. Biodiversity का प्रोफाइल चेंज हो रहा है, प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी पर भी जो है वो फर्क पड़ रहा है, ठीक है। और ये भी सारे के सारे जो इफेक्ट्स हैं ऑल मेजर इंडियन एस्चुरीज में पाए जाते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है। एस्चुरी इकोसिस्टम हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है लेकिन चीज़ें समझने के लिए काफ़ी आसान है, तो इसको हमने बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देने के लिए इसमें थी नहीं, थोड़ा सा चीज़ें जो इंपॉर्टेंट थी वो मैंने आपको समझा दी है। I hope कि आप इन चीज़ों को अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। अभी इस चैप्टर की अगर हम बात करें तो इसमें स्पेसिफिकली दो टॉपिक और हैं, एक है मैनग्रोव और दूसरा है कोरल रीफ्स, ठीक है। तो I expect कि एटलीस्ट तीन पार्ट हमें इसके और लगेंगे क्योंकि थोड़ा सा लंबा टॉपिक है। स्पेसिफिकली अगर हम बात करें कोरल रीफ की, वो थोड़ा सा लंबा है, मैनग्रोव भी थोड़ा सा लंबा है, ठीक है। तो कोशिश करेंगे कि तीन पार्ट में इस चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करने की आगे कोशिश कर लें, ठीक है। चलिए आगे का पार्ट जो है अगले लेक्चर से हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is OOkul G S UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन करके आप वहां पर पूछ सकते हैं। बाकी इस पूरे के पूरे वीडियो कोर्स का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल रहे हैं, साथ ही नोट्स भी मिल रहे हैं, क्विजेस भी बहुत जल्दी अपडेट कर दिए जाएंगे। तो वीडियोस के जरिए आप लोग पढ़ सकते हैं, आप लोग कंसेप्ट सीख सकते हैं, नोट्स के थ्रू आप लोग क्विकली रिवाइज कर सकते हैं और क्विजेस के थ्रू आप लोग अपनी तैयारी को, अपनी प्रिपरेशन को असेस कर सकते हैं। कोर्स परचेस करने संबंधी अगर आप कोई टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं तो आप व्हाट्सएप के इस नंबर के थ्रू कॉन्टैक्ट हमें कर सकते हैं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी अगर आप हमसे कोई भी और बात शेयर करना चाहें, कुछ भी पूछना चाहें या कुछ बताना चाहें तो उसके लिए आप हमें इस ईमेल आईडी पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, that is support at the rate ookul dot C O. बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, लिंक्डइन पे और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।